Jai Hind, नमस्कार साथियों। equal msp पंद्रह हजार पाँच सौ पर बड़ा फैसला, MSP सुनवाई से ठीक पहले कोर्ट का फैसला, MNS की जीत, समान MSP का दावा पर विचार, ECHS लाभार्थियों को भी CGHS रेट पर इलाज मिला, लेटर जारी। तो क्या है, तीनों पॉइंट पर बात करते हैं इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो शुरू करूं उससे पहले आपसे मेरा रोज की तरह अनुरोध रहेगा, चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन की घंटी जरूर दबाएं ताकि आपको आने वाले समय में नोटिफिकेशन मिलते रहे। दोस्तों चलो शुरू करते हैं। अब जैसा आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं दोस्तों, ये central organisation E C H S adjutant general branch M O D army के द्वारा पांच फरवरी दो हज़ार चौबीस को ये लेटर निकला गया है। एड्रेस टू आपके सामने है। सब्जेक्ट इसका applications of C G H S rates for cardiology procedure, inclusion of new procedure and revision of rates of P E T C T scan regarding, जो कि आप देख पा रहे हैं चार पेज इसके अंदर दिए हैं। कॉपी टू ये आपके सामने जो दिए हुए हैं ये है, यहाँ पर साइन है joint director claim for M D E C H के द्वारा साइन किए गए हैं। कॉपी इसके अंदर नीचे पूरी लगाई गई है। ये रेट सारे बदल दिए गए हैं, ये आप यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों। इसमें खास बात ये बताई गई है कि ECHS में कुछ बीमारी ऐसी थी जिसका इलाज ECHS पैनल में कराने से जो क्लेम मिलता था वह इलाज में खर्च से कम मिलता था, तो इस पर मांग की थी कम से कम इस तरह के इलाज में CGHS के बराबर क्लेम मिलना चाहिए, जो कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी द्वारा मान लिया गया है। यह लेटर में जैसे कि आपने देखा इसमें ये पैरा टू में बताया गया है, जो कि विथ इफेक्ट फ्रॉम एक फरवरी दो हज़ार चौबीस ऑनवर्ड्स टिल फर्दर ऑर्डर्स, तो ये जारी कर दिया गया दोस्तों। जो भी इस कैटेगरीज में आते हैं, इसमें खासकर कार्डियोलॉजी प्रोसीजर्स पर बात की गई है और इसके रेट भी जैसे मैंने बताया पूरे लेटर के अंदर अटैच किया गया है, ये आप देख सकते हैं, यहाँ से ले सकते हैं। और ये आपको ECHS की साइट से भी मिल जाएगी। यदि आपको लेटर नहीं मिल रहा है, अंत में मैंने टेलीग्राम लिंक दिया गया है, उसके अंदर आपको जाएंगे तो ये लेटर वहां से भी आप ले सकते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं अगली अपडेट की तरफ। अगला अपडेट है MNS के बारे में। जैसे कि हाल के दिनों में आपने देखा कि MNS ने आरडी परेड में भी भाग लिया और उनकी मांग है कि उनको एक्स सर्विसमैन का कोटा मिलना चाहिए, क्योंकि वो भी एक सेना में सर्विस के बाद रिटायर होते हैं और उनका दावा है कि उनको एक्स सर्विसमैन का हक मिलना चाहिए। और जब रिटायरमेंट के बाद कहीं भी सिविल में अप्लाई करते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए गवर्नमेंट में जो भी वैकेंसी निकलते हैं उसमें जब अप्लाई करते हैं तो वहां पर उनको वो रिजर्वेशन एक्स सर्विसमैन का नहीं दिया जाता है। इसी पर कैप्टन गुरमीत कौर जो, जो कि MNS ऑफिसर हैं, इन्होंने ये कोर्ट में दावा किया था पंजाब एंड हरियाणा कोर्ट चंडीगढ़ का ये फैसला है दोस्तों, जो कि तीन फरवरी दो हज़ार चौबीस का ये फैसला है, आपके सामने है। मैं मुख्य का बात ये बताई गई है कि इनको जो है as is event from the above ordinance dated पंद्रह नौ नाइनटीन फोर्टी थ्री का बताया गया कि in emergency had arisen making it necessary for constitution a force called the Indian Military Nursing Service. और नाइनटीन फिफ्टी के जो एक्ट में आता है तो ये एक गवर्नमेंट कमीशन रैंक इसको माना गया है, इसलिए यहाँ पर जो भी नर्सिंग ऑफिसर्स हैं इनको एक्स सर्विसमैन का दर्जा देना चाहिए, क्योंकि इन्होंने इनका केस था कि इन्होंने पंजाब स्टेट सिविल सर्विस में अप्लाई किया था जो कि एग्जामिनेशन दो हज़ार बीस में होना था और इनको वहां पर एक्स सर्विसमैन के कोटे से इन्होंने भरा था, लेकिन ये कैंसिल कर दिया गया। तब इन्होंने ये दावा किया जो कि अब इनकी यहाँ पर जीत हो चुकी है और ऐसा मान लिया गया है कि ये पैरा आठ के सी में दिया गया है, पूरी डेफिनेशन यहाँ पर बताएगी एक्स सर्विसमैन माने क्या है, इसको आप देख सकते हैं। तो अंत में हम ये कह सकते हैं एक्स सर्विसमैन का दर्जा दे दिया गया है और आने वाले समय में ये अपने अधिकारों के लिए लड़ सकते हैं। जो भी एक रेगुलर ऑफिसर के अधिकार हैं वो इनको भी मिलेंगे, जिसमें एक equal msp भी आता है। आने वाले समय में ये भी दावा equal msp का पंद्रह हजार पांच सौ का कर सकते हैं दोस्तों, ये संभावना है। अब बात करेंगे, आज बड़ा स्पेशल दिन है, खुशखबरी का दिन है। यदि ये फैसला, जैसे कि आपको पता है आज equal msp पर बहस चल रही है कोर्ट के अंदर, ऑनरेबल दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर जजेस द्वारा, जो पिछले छह तारीख को होना था वो हो नहीं पाया था। और ये आप देख पा रहे होंगे special bench case number five है यहाँ पर दिया गया है और ये केस जो है आज इस पर सुनवाई है। जैसे कि यहाँ पर दिया उन्होंने, honourable division bench could not assemble today, यानी कि छह फरवरी को ये असेंबल नहीं हो पाए थे, इसलिए इसको रीनोटिफाई किया गया। आज नौ दो दो हजार चौबीस लंच से पहले इस पर बहस होनी है और जो चल रही है दोस्तों, उम्मीद की जा सकती है कि इस पर फैसला जेसीओ जवान के हक में आएगा, क्योंकि पक्ष मजबूत है। एक पार्ट की सुनवाई स्पेशल बेंच के द्वारा हो चुकी है, अब वही बेंच सेकंड पार्ट में इस पर फाइनल डिसीजन देगी जो कि आज इस पर चल रहा है। उम्मीद करते हैं कि कुछ खुशखबरी मिलेगी, जैसे ही कुछ इसका आउटकम निकल के आता है आप तक पहुंचा दिया जाएगा। दोस्तों ये थी जानकारी। जानकारी आपको ठीक लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करें। फिर मिलते हैं अन्य अपडेट में, तब तक के लिए Jai Hind Jai Bharat.